हेलो स्टूडेंट्स, हम पिछले वीडियो में हमने जो अपना भाषा अभ्यास का जो दूसरा पार्ट जो शुरू किया था, उसमें तत्सम तद्भव हमने पढ़ा था और आशा है कि आपने जहाँ तक काम कहा था वो कर लिया होगा और तत्सम और तद्भव शब्दों में अंतर भी आपको पता लग गया होगा। तो तत्सम शब्द हमारे ज्यों के त्यों जो संस्कृत के शब्द हैं उनको वैसे ही हमने ले लिया है और तद्भव शब्द जो आ, हिंदी में थोड़े परिवर्तन के साथ आए हैं। अब चलिए प्रश्न सात की ओर बढ़ते हैं। तो प्रश्न सात, नीचे स्तंभ नीचे स्तंभ क में विराम चिन्ह दिए गए हैं और स्तंभ ख में उनके नाम दिए गए हैं। तो रेखा खींचकर विराम चिन्हों को उनके नाम से मिलाइए। तो इनको मिलाने से पहले एक बार हम इन चिन्हों को जान लेते हैं कि कौन-कौन से चिन्ह लिखे हैं और इनका प्रयोग होता कहाँ है। ठीक है, तो सर्वप्रथम देखिए, हम अगर यदि विराम चिन्हों का प्रयोग नहीं करते हैं तो वाक्य का अर्थ का अनर्थ हो जाता है, तो अर्थ ही बदल जाता है। तो सर्वप्रथम देखिए यहाँ पर जो खंड ख की तरफ देखेंगे आप, स्तंभ ख की तरफ, तो यहाँ देखिए यहाँ लिखा हुआ है योजक चिन्ह, एकल उद्धरण चिन्ह, पूर्ण विराम, अर्ध विराम, अल्प विराम, निर्देशक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, दोहरा उद्धरण चिन्ह और प्रश्न सूचक चिन्ह। इन चिन्हों का प्रयोग पहले होता कहाँ कहाँ है, पहले हम ये जान लेते हैं। जैसे कि मैं पहला बोलूँ, जैसे पूर्ण विराम है ना, पूर्ण विराम तो अक्सर आप देखते हैं, पूर्ण विराम तो लगता ही लगता है, या प्रश्न सूचक है ना। तो पूर्ण विराम का प्रयोग कहाँ होता है? वाक्य के अंत में हम पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। ठीक है, और जिस वाक्य में कोई प्रश्न पूछा जाए तो उस वाक्य के अंत में हम किसका प्रयोग करते हैं? जहाँ प्रश्न पूछा जाए तो हम प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। प्रश्न सूचक प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं कब? जब कोई प्रश्न पूछा जाता है।
अच्छा, दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग हम कब करते हैं? दोहरा उद्धरण चिन्ह किसी के कथन को, यानी किसी की कही हुई बात को ज्यों का त्यों बताने के लिए दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कब किया जाता है? जब हम किसी की बात को, यानी कि किसी के डायलॉग, ठीक है, हमने वैसा का वैसा ही बताना है, तो हम दोहरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अच्छा, किसी पाठ के शीर्षक या पुस्तक के नाम को हम क्या करते हैं? किसी पाठ का शीर्षक हमने बताना है, टॉपिक बताना है, किसी पुस्तक का नाम ही बताना है, तो उसको हम एकल उद्धरण चिन्ह के अंतर्गत लिखते हैं। वहाँ पर एकल उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे मेरी पुस्तक, मेरी हिंदी की दो पुस्तकें हैं, कौन सी? एक ज्ञान सागर और दूसरी अभ्यास सागर। तो ज्ञान सागर को हम एकल उद्धरण चिन्ह में करेंगे, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, और दूसरे को भी जो भी हमने नाम लिया है ज्ञान सागर या अभ्यास सागर, तो हम एकल उद्धरण चिन्ह में उसको करेंगे, सिंगल इन्वर्टेड कॉमास में करेंगे। अच्छा, जो डबल इन्वर्टेड कॉमास होता है, यानी कि दोहरा उद्धरण चिन्ह, तो हमने किसी की, जैसे माँ ने कहा था बेटा खेल कर जल्दी आ जाना, ठीक है, तो हमने माँ का डायलॉग बिल्कुल वैसा ही बोल दिया, तो उसको हम दोहरा उद्धरण चिन्ह के अंतर्गत रखते हैं, ये ध्यान रखिएगा। विस्मयादि बोधक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, इसका प्रयोग हम करते हैं कोई हर्ष वाली बात हो, आश्चर्य वाली बात हो या घृणा वाली बात हो, तो हम उन भावों को व्यक्त करने के लिए हम ये दोहरा सॉरी विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ठीक है, अब एक ही तरह के शब्दों एवं दोहरे उद्धरण चिन्ह से पहले क्या होता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। एक ही तरह के शब्द होते हैं ना, एवं दोहरे उद्धरण चिन्ह से पहले जब भी हमने दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाना होता है, या फिर हम कहते हैं ना मुझे आम, केला, अमरूद और सेब पसंद है, तो आम, केला ना, इनके बीच में हम आम, केला, अमरूद के बीच में हम क्या लगाएंगे? क्या लगाएंगे? अल्प विराम। क्या लगाएंगे? अल्प विराम। ठीक है, और भावों के साथ साथ हम संबोधन वाले शब्दों के बाद भी विस्मयादि चिन्ह का प्रयोग कई बार कर देते हैं, है ना? तो जो शब्दों को जोड़ने के लिए सॉरी, दो शब्दों को जोड़ने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? योजक चिन्ह का। किसका प्रयोग करते हैं? योजक चिन्ह। ये सबसे पहला जो यहाँ पे दिया गया है, योजक चिन्ह। तो योजक चिन्ह का प्रयोग हम कब करते हैं? जब दो शब्दों को हमने जोड़ना है, जैसे माता पिता तो माता पिता के बीच में हम क्या करेंगे? योजक चिन्ह। भाई बहन तो उसके बीच में हम क्या करेंगे? योजक चिन्ह। तो इनके बीच में हम योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अच्छा, दो शब्दों को जोड़ने के लिए हमने योजक चिन्ह का प्रयोग किया और जब किसी की तुलना हम किसी अन्य से करते हैं, ठीक है, जब हम किसी की तुलना किसी अन्य से करते हैं तो योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं, हुँ? तुलना करते समय कि वो उसके जैसा है, नहीं, तो हम कब करते हैं? जब हमने दो शब्दों को जोड़ना हो, यानी युग्म वाले शब्दों में हम योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर कुछ चिन्ह वैसे जैसे निर्देशक चिन्ह यहाँ पे, कुछ चिन्ह यहाँ पर नहीं है, ठीक है, तो उनको भी जानना अति आवश्यक है। चलिए पहले हम इनको जान लेते हैं। जैसे निर्देशक चिन्ह, तो कोई भी हम निर्देश, कोई भी बात कह रहे हैं तो उसके आगे हम निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो ये कुछ चिन्ह थे जो कहाँ लगाए जाते हैं और कैसे लगाए जाते हैं, ये ध्यान देना अति आवश्यक है, है ना। अब हम जान लेते हैं कि कौन सा चिन्ह कौन सा है, ठीक है। चलिए एक बार मैं बता देती हूँ, करेंगे आप स्वयं। देखिए पहला, बिल्कुल ये तो सामने ही लिखा हुआ है, है ना, नहीं ये रहा, पहला है ये योजक चिन्ह, ये ध्यान रखिएगा, योजक चिन्ह थोड़ा छोटा हम लोग होता है, है ना, और जो ये सबसे ऊपर दिया गया ना ये लंबा वाला, इसको निर्देशक चिन्ह बोल रहे हैं। ये निर्देशक चिन्ह है, ये निर्देशक चिन्ह है और ये योजक चिन्ह है, ठीक है। आपने नंबरिंग डालनी है। और ये अल्प विराम, तो अल्प विराम हमारा कहाँ है? ये रहा, है ना, ये है अल्प विराम, ये अल्प विराम, ठीक है, ये अल्प विराम, ये अल्प विराम, ठीक है। फिर हमारा आ जाता है अगला, ये क्या है? ये दोहरा उद्धरण चिन्ह है, तो दोहरा उद्धरण चिन्ह ये रहा, ठीक है, दोहरा उद्धरण चिन्ह यहाँ से। ये है हमारा प्रश्न सूचक, प्रश्न सूचक, तो प्रश्न सूचक ये सबसे अंत में दिया गया है। ये तो पूर्ण विराम, इससे तो आप आप जानते ही हैं। और ये एकल उद्धरण चिन्ह है, ये है एकल उद्धरण चिन्ह।
और ये है अर्ध विराम अर्ध विराम। जब हमने अभी बात हमारी है है ना, अभी पूरी नहीं हुई है, लेकिन अभी और कहनी है तो वहाँ पर हम अर्ध विराम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये तो योजक चिन्ह हो गया था, ये योजक चिन्ह है, और ये है हमारा विस्मयादि बोधक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, ठीक है। इसमें कुछ चिन्ह और नहीं दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर लाघव चिन्ह, लाघव यहाँ पर नहीं दिया गया है, ठीक है। तो उसका प्रयोग हम किस तरह से करते हैं, लाघव चिन्ह, लाघव चिन्ह को हम करते हैं इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। और उसका नाम रहता है लाघव। इसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, देखो जब हमने कोई शॉर्टकट लिखते हैं, जैसे आप लिखते हो D.A.V, तो आगे लगाते हो इस तरह से, या डॉक्टर लिखते हो तो ऐसे लगा देते हो, पूरा डॉक्टर नहीं लिखा ऐसे लिख दिया, है ना। तो वहाँ पर हम लाघव चिन्ह का प्रयोग करते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये लाघव चिन्ह हो गया। साथ ही साथ यहाँ पर एक और जो है त्रुटि परक, वो भी नहीं दिया गया है, उसको हम त्रुटि परक भी कहते हैं, हंसपद भी कहते हैं, जो कि इस तरह से लगता है, ठीक है, ऐसे त्रुटि परक हंसपद। जब हमारे आप देखते हैं, जब आपकी कॉपी में कोई आंसर या कोई वर्ड लिखना छूट जाता है तो बीच लाइन में लिखकर आप यहाँ पर ऐसे लिख देते हो, तो इसको हम कहते हैं त्रुटि परक भी कहते हैं, हंस पद भी कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट जो है आपका, नेक्स्ट आपका इसमें एक और है जो कोष्ठक नहीं दिया गया है, ठीक है, जो कि इस तरह से लगता है, ब्रैकेट का चिन्ह कोष्ठक, ठीक है। तो ये कोष्ठक कब लगाते हैं, जब हमने किसी शब्द का अर्थ बताना है, यहाँ कोई शब्द लिखा होता है और उसका अर्थ फिर यहाँ पर लिखा होता है, ठीक है। तो ये कोष्ठक हो गया, ये कोष्ठक चिन्ह का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो ये आप जान गए होंगे अब कौन-कौन से हमारे विराम चिन्ह हो गए, ठीक है। योजक चिन्ह, एकल उद्धरण चिन्ह, पूर्ण विराम, अर्ध विराम, अल्प विराम, निर्देशक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, दोहरा उद्धरण चिन्ह, प्रश्न सूचक चिन्ह, कोष्ठक, हंसपद और लाघव। ये तीन चिन्ह यहाँ पर नहीं थे, तो वो भी हमारे विराम चिन्ह ही हैं, ठीक है। चलिए अब प्रश्न आठ देखेंगे।
नीचे दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त विराम चिन्हों को पहचानिए और उनके नाम लिखिए। अच्छा देखिए कितना आसान है, ये तो आप अब स्वयं कर लेंगे ना, अब तो पहचान आ गई। देखिए, हमने जीवन में कई पड़ोस बदले हैं, तो ये कौन सा है? थोड़ा सा बड़ा करते हैं। विराम चिन्ह कौन सा है ये? ये है पूर्ण विराम। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इस तरह से लिखेंगे, आपने यहाँ विराम चिन्ह लिख देना है जैसे पूर्ण विराम, और यहाँ पर नाम लिख देंगे, ठीक है, पूर्ण पूर्ण विराम, ठीक है, यहाँ पूरा नहीं आ पाएगा, पूर्ण विराम इसको आप लिखेंगे इस तरह से बॉक्स में, और सारे चिन्ह इसी तरह से लगाने, विराम चिन्ह लगाना है, उसका नाम लिखना है। नेक्स्ट है, हमें पता है कि केबल टीवी नई पीढ़ी के लिए कितना नुकसानदेह है। तो इसमें दो हैं, चले पूर्ण विराम तो ऊपर आ ही गया है, लेकिन ये कौन सा है, देखो केबल, तो ये एकल उद्धरण चिन्ह, तो यहाँ पर आपने इस तरह से ये चिन्ह लगा देना है, फिर यहाँ पर लिखना है एकल उद्धरण चिन्ह। ग देखें, हम एक ही सवाल दागते, आज भाभी जी का क्या हाल है। तो देखिए मैंने क्या कहा था, कोई भी डायलॉग जिसकी जैसे जो बात कही गई है उसको वैसा का वैसे ही बताने के लिए हम दोहरा उद्धरण चिन्ह, तो यहाँ पर दो आ गए हैं चिन्ह, तो आप दोनों भी लिख सकते हैं। यहाँ पर आप इस तरह से दोहरा दोहरा उद्धरण चिन्ह, ठीक है, ये दोनों भी लगाएंगे, और यहाँ प्रश्न सूचक भी है, तो यहाँ पर दोहरा उद्धरण चिन्ह लिख देंगे, यहाँ पर प्रश्न सूचक लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आंटी, हाँ आंटी आंटी, मम्मी ने आपकी साड़ियाँ प्रेस करवा कर भेजी हैं। तो यहाँ भी दोहरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग है, अल्प विराम भी है, विस्मयादि बोधक भी है, है ना। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, दो, दोहरा उद्धरण चिन्ह लिखेंगे, फिर यहाँ विस्मयादि बोधक भी लिखेंगे और यहाँ पूर्ण विराम भी लिखेंगे। जितने चिन्ह आ रहे हैं वो सारे लिखकर आप यहाँ पर उनके सामने उनके नाम लिखेंगे, ठीक है। दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाओगे, फिर यहाँ पर अल्प विराम भी लगाओगे और यहाँ प्रश्न सॉरी पूर्ण विराम लगाओगे और तीनों के नाम यहाँ पर लिखोगे। सब में ऐसे ही करना है आपने। पंडित जी जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री। देखिए वहाँ पर एक नहीं था ना, यहाँ पर ये पूर्ण विराम भी है, साथ ही साथ कोष्ठक भी है। पंडित जी तो कोष्ठक में लिख दिया कौन, जवाहरलाल नेहरू। तो आपने क्या करना है यहाँ पर, कोष्ठक भी लगाना है, ठीक है? आपने कोष्ठक भी करना है, यहाँ लिखोगे कोष्ठक और यहाँ पर लिखोगे पूर्ण विराम। क्लियर है? तो इस तरह से आप ये वाला जो है पूर्ण करेंगे और इसके साथ साथ ही आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर कौन से चिन्ह का प्रयोग होता है। यहाँ पर भी सारे लगा देना आपने, ये जैसे एकल उद्धरण चिन्ह आया है और साथ में पूर्ण विराम तो यहाँ एकल उद्धरण चिन्ह भी लगा दें और यहाँ पूर्ण विराम और दोनों लिखेंगे, एकल उद्धरण चिन्ह, पूर्ण विराम, ठीक है? तो आज सिर्फ हम विराम चिन्हों के बारे में ही जानेंगे, ठीक है? और आपने सभी विराम चिन्हों के नाम याद करने हैं, साथ ही साथ चिन्ह भी याद करने हैं और कहाँ इनका प्रयोग किया जाता है उस पर भी आपने ध्यान देना है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।